हेलो प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel anoop study में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग लेसन नंबर टू शुरू करेंगे, ठीक है। फिजिक्स का लेसन नंबर टू शुरू करेंगे, जिसका नाम क्या है, बल तथा गति के नियम, ठीक है। तो इसके सबसे पहले हम लोग थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए बल, तो बल, बल वह बाह्य कारक होता है, ठीक है। जो बल होता है वह बाह्य कारक होता है। अब बाह्य कारक में क्या-क्या हो सकता है, तो बाह्य कारक में खिंचाव हो सकता है या धक्का हो सकता है, या जो हम लोग क्रिकेट खेलते समय बल्ला को मारते हैं ना, हिट करते हैं उसे, या हिट हो सकता है, ठीक है। तो बल वह है, वह बाह्य कारक है। बाह्य कारक मतलब खिंचाव, धक्का या हिट है, या ऐसे बोल सकते हैं कि बल वह धक्का या खिंचाव है जिसके द्वारा हम किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन ला देते हैं या परिवर्तन लाने का प्रयत्न करते हैं। जैसे विरामावस्था में है तो उसको गति अवस्था में कर सकते हैं, गति अवस्था में है तो उसको विरामावस्था में कर सकते हैं या करने का प्रयास कर सकते हैं। तो उसे क्या कहते हैं, बल कहते हैं। तो बल की डिफिनीशन क्या बताएंगे आप लोग कि बल वह बाह्य कारक है, बाह्य कारक मतलब धक्का, खिंचाव या हिट, ठीक है। तो बल वह बाह्य कारक है जिससे किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन करते हैं या परिवर्तन करने का प्रयत्न करते हैं, ठीक है। यानी वस्तु पे बल लगाएंगे तो वो गति की अवस्था में हो जाएगी, ठीक है। विरामा में है तो गति की अवस्था में हो जाएगी, और गति की अवस्था में तो विरामा की अवस्था में ला सकते हैं। किसके द्वारा, बल के द्वारा, ठीक है। बल जो होता है यह कैसी राशि होती है, तो सदिश राशि होती है। यानी जो बल होता है सदिश राशि होता है, ठीक। इसका यूनिट क्या होता है, मात्रक क्या होता है इसका, तो इसका यूनिट जो होता है क्या होता है, न्यूटन होता है। क्या होता है, न्यूटन होता है। किस पद्धति में, तो एसआई पद्धति में या एमकेएस पद्धति में। क्या होता है, न्यूटन होता है, ठीक। एसआई पद्धति में न्यूटन होता है, एमकेएस पद्धति में क्या होता है, एमकेएस पद्धति में इसको बोलते हैं क्या, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये होता है किसमें, एमकेएस पद्धति में। इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, न्यूटन, जिसे एसआई पद्धति में बोलते हैं। इसका सीजीएस पद्धति में क्या मात्रक होता है, सीजीएस पद्धति में इसका डाइन हो जाता है। क्या हो जाता है, डाइन हो जाता है सीजीएस पद्धति में, ठीक।
तो यही है बल, बल की डिफिनीशन और उसके बारे में कि जो बल होता है वह धक्का, खिंचाव या वह बाह्य कारक होता है जिसके द्वारा हम किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन करते हैं या परिवर्तन करने का प्रयत्न करते हैं। बल जो होता है एक सदिश राशि होता है और इसकी मात्रा, इसकी मात्रा, मात्रा क्या होती है, यानी इसकी यूनिट क्या होती है, तो न्यूटन होती है एसआई मात्रक में। एमकेएस पद्धति में किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इसी को न्यूटन बोला जाता है। और सीजीएस पद्धति में क्या होता है, डाइन होता है, ठीक है। तो इतना आ रहा आपका किससे, बल से। आगे इसमें कुछ पॉइंट्स है, जैसे अभिकेंद्र बल, क्या अभिकेंद्र बल, अभिकेंद्र बल क्या होता है, अभिकेंद्र बल देखिए तो अभिकेंद्र बल कब लगता है, जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार मार्ग पे क्या करती है, गति करती है, ठीक है। तो जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पे गति करती है तो उसके केंद्र की तरफ एक बल कार्य करता है, ठीक है। उसके केंद्र की तरफ एक बल कार्य करता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, अभिकेंद्र बल कहते हैं। और उस अभिकेंद्र बल का फार्मूला होता है F बराबर क्या होता है, M V square by R होता है, ठीक। जहां m क्या है, द्रव्यमान है, v क्या है, वस्तु का वेग है, और r क्या है, तो वृत्ताकार पथ की त्रिज्या है, ठीक है। तो अभिकेंद्र बल किसे कहते हैं, तो जब कोई वस्तु किसी वृत्ताकार पथ पे गति करती है तो उसके केंद्र की तरफ, ठीक है, यानी सर्कुलर, कोई भी सर्कुलर पाथ है तो इसके केंद्र की तरफ, ठीक है, इसके सेंटर की तरफ क्या करता है, जैसे ये गति कर रहा है वस्तु तो इस पे एक बल कार्य करता है जिसकी दिशा किधर होती है, सेंटर की तरफ होती है। और उसी बल को हम लोग क्या बोलते हैं, अभिकेंद्र बल कहते हैं, जिसका फार्मूला होता है F बराबर M V square by R. जैसे न्यूटन के सेकेंड लॉ से हम लोगों ने बल का फार्मूला निकाला होगा, आप लोगों ने देखा होगा कि F बराबर क्या होता है, m इंटू ए होता है ना। तो इससे और इसकी तुलना करेंगे, ठीक है, इस वाले फार्मूले से इस फार्मूले की तुलना करेंगे तो देखिए F बराबर, F की जगह पे F है, M की जगह पे M है, A की जगह, A की जगह पे क्या है, यानी A की जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, V स्क्वायर बाई आर, यही है ना। यानी इस फार्मूले और इस फार्मूले की तुलना करें तो A के स्थान पे क्या है हम लोग का, V स्क्वायर बाई आर, यानी V स्क्वायर बाई आर जो होता है एक प्रकार का त्वरण है जिसको हम लोग अभिकेंद्रीय त्वरण कहते हैं। क्या कहते हैं, अभिकेंद्रीय त्वरण कहते हैं। यानी V स्क्वायर बाई आर को हम लोग क्या बोलते हैं, अभिकेंद्रीय, अभिकेंद्रीय त्वरण, ठीक है, क्या बोलते हैं? अभिकेंद्रीय त्वरण कहते हैं। इतना क्लियर है? तो ये फार्मूला था आपका, ठीक है। और इसमें क्या है, तो we square जो v है वस्तु का वेग है, r क्या है तो इस वृत्ताकार पथ की त्रिज्या है, m क्या है उस वस्तु का द्रव्यमान है, और F क्या है Force जो अभिकेंद्र बल है वो है, ठीक है। और यहाँ पे इस फार्मूले से हम लोग तुलना करें तो a बराबर we square by are निकलेगा, यानी जो we square by are है एक प्रकार का त्वरण है जिसको अभिकेंद्रीय त्वरण कहते हैं। इतनी बात क्लियर है। चलिए आगे अपकेंद्रीय बल समझिए। अपकेंद्रीय बल क्या होता है? तो जब हम लोग का अभिकेंद्र बल लगता है ना, ठीक है, जब हम लोग का अभिकेंद्र बल लगता है तो हम लोग ऐसा महसूस करते हैं कि कोई इसके अपोजिट में ही कोई अपोजिट में इसके कोई बल कार्य कर रहा है, ठीक है। जैसे ये वस्तु वृत्ताकार पथ पे गति कर रही है, ठीक है, ये वृत्त, ये सेंटर है, ये वस्तु गति कर रही है इस पे, तो एक Force लगता है जिसका दिशा केंद्र की तरफ होती है। लेकिन ऐसा एक काल्पनिक Force हम लोग कल्पना करते हैं, इमेजिन करते हैं कि एक Force इसके विपरीत दिशा में भी लग रहा है बाहर की तरफ, ये अंदर की तरफ लग रहा है, तो एक हम लोग कल्पना करते हैं कि एक Force जो है बाहर की तरफ भी लग रहा है जो इसको बैलेंस कर रहा है, और उसी बल को हम लोग क्या बोलते हैं, अपकेंद्र बल, अपकेंद्र बल कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, अपकेंद्र बल, सेंट्रीफ्यूगल Force बोलते हैं, ठीक है। तो क्या बताएँगे आप अपकेंद्र बल की परिभाषा? तो बताएँगे कि जो अभिकेंद्र बल होता है इसके जो प्रतिक्रिया के रूप में, यानी इसकी प्रतिक्रिया के रूप में जो बल कार्य करता है जिसकी दिशा बाहर की तरफ होती है, उसे क्या बोलते हैं, अपकेंद्र बल कहते हैं, ठीक है। यानी जैसे हम लोग न्यूटन कला पढ़े ना, हर रिएक्शन, हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है, उसी तरह जब इधर बल लगता है तो एक हम लोग बल की कल्पना करते हैं जिसकी दिशा इसके विपरीत यानी बाहर की डायरेक्शन में होती है, इसके विपरीत और बाहर की डायरेक्शन में होती है, और उसी बल को हम लोग क्या बोलते हैं, अपकेंद्र बल। जैसे मक्खन से, सॉरी दही से हम लोग मक्खन निकालते हैं ना, तो किसके द्वारा निकलता है, अपकेंद्र बल के कारण ही निकलता है मक्खन, ठीक है। क्योंकि ये जो बल है ये क्या होता है, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ एक्ट करता है ना, तो जब हम लोग उस दही को, ठीक है, महते हैं तो उसमें अभिकेंद्र बल और अपकेंद्र बल दोनों उत्पन्न होते हैं। तो अभिकेंद्र, अपकेंद्र बल द्वारा जो उसके मक्खन होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं। किसके द्वारा, अपकेंद्र बल के द्वारा क्या होते हैं, बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो अपकेंद्र बल समझ में आया आपको। इसके आगे देखिए संवेग, संवेग क्या है, संवेग क्या होता है, संवेग सारा पढ़ चुके हैं हम लोग। पॉलिटेक्निक का जब फिजिक्स पढ़ रहे थे हम लोग तो उसमें ये सारे चैप्टर पढ़ा दिए गए हैं, बल, गति, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण, आगे जितने भी इसके कुछ चैप्टर्स आएंगे जिसको हम लोग पॉलिटेक्निक के फिजिक्स में पढ़ चुके हैं और उसका सेम सेम सारा चीज इसमें है, ठीक है। तो जो लोग पॉलिटेक्निक का फिजिक्स पढ़े हैं उनके लिए बहुत ही आसान होगा। तो संवेग किसे कहते हैं? संवेग का फार्मूला होता है P बराबर क्या होता है, m इंटू we होता है। यानी किसी वस्तु के द्रव्यमान और उसके वेग को गुणनफल को ही क्या बोलते हैं हम लोग, संवेग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? संवेग बोलते हैं। यही होता है ना। और इसके, इसकी बात करें राशि की, कौन सी क्वांटिटी है, ठीक है, तो ये जो संवेग होता है ये कैसी राशि होती है? संवेग जो होता है कैसी राशि होती है ये, तो सदिश राशि होती है। कैसी राशि होती है? सदिश राशि होती है। इसकी यूनिट की बात की जाए, यानी इसकी मात्रा की बात की जाए, मात्रा की, तो मात्रा क्या होता है? किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ठीक है। एम का मा, एम का मात्रा किलोग्राम, we का मात्रा मीटर पर सेकेंड। तो जो संवेग होता है इसकी डिफिनीशन क्या होती है? डिफिनीशन नहीं, फार्मूला पूछता है आपसे, ठीक है। क्या पूछता है? फार्मूला। इन सारे फार्मूलों को आप लोग क्या करिए, याद रख लीजिए, ठीक है, न्यूमेरिकल सॉल्व करने में आसानी होगी। तो जो संवेग होता है वो वस्तु के द्रव्यमान और उसके वेग के गुणनफल के बराबर होता है। यह एक सदिश राशि होती है और इसकी यूनिट्स ये किलोग्राम मीटर पर सेकेंड होता है। बस इतना ही इसके बारे में, ठीक है। आगे देखिए बल आवेग। आगे क्या है? बल आवेग। तो इसको क्लीन करते हैं और फिर देखते हैं बल आवेग। इसके साथ बल का पोर्शन खत्म हो जाएगा, फिर हम लोग गति के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो देख लीजिए बल आवेग क्या होता है। बल आवेग क्या होता है, देखिए बल आवेग, बल आवेग इसको डिनोट करते हैं आई से। किससे? आई से। तो बल आवेग क्या होता है कैसे समझेंगे? तो जो कोई भी बल किसी वस्तु पर सूक्ष्म समय अंतराल के लिए प्रयोग किया जाए, सूक्ष्म समय अंतराल के लिए प्रयोग किया जाए, तो उस बल और उस सूक्ष्म समय अंतराल के गुणनफल को ही हम लोग उस वस्तु का बल आवेग कहते हैं। अर्थात आई बराबर क्या हो जाएगा? F into delta T, F into delta T, यानी किसी वस्तु पे हम लोग बल लगा रहे हैं, ठीक है, और कुछ समय के लिए लगा रहे हैं, ठीक है, कुछ समय यानी बहुत ही कम समय के लिए लगा रहे हैं किसी वस्तु पे बल, तो उस वस्तु पे जो बल लगा रहे हैं और जितने यानी थोड़े से समय के लिए लगा रहे हैं उसके गुणनफल को ही हम लोग बोलते हैं क्या? बल आवेग। आवेश नहीं, आवेग, ठीक है।
लिखने में मिस्टेक हो जा रही है। क्या बोलते हैं? बल आवेग बोलते हैं। इसको डिनोट कैसे करते हैं? आई से। आई बराबर क्या होता है? एफ इंटू डेल्टा टी, ठीक है। इसकी मात्रा की बात करें यूनिट की तो क्या हो जाएगा? एफ का मात्रा क्या होता है? न्यूटन, और टी का मात्रा क्या होता है? सेकेंड, यानी मात्रा क्या हो जाएगा? न्यूटन इंटू सेकेंड हो जाएगा। इतना क्लियर है, ठीक है। और न्यूटन इंटू सेकेंड और इसका एसआई, एसआई मात्रक, एसआई मात्रक तो हो ही गया न्यूटन इंटू सेकेंड। इसको लिखे एमकेएस पद्धति में, किसमें? एमकेएस पद्धति में, तो क्या हो जाएगा? बल का मात्रक क्या होता है? बल बराबर क्या होता है? एफ इन एम इंटू ए। तो एम इंटू ए को लिखे थे हम लोग kilogram metre per second square into क्या है? सेकेंड है। सेकेंड से एक सेकेंड कटेगा तो क्या हो जाएगा? किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, जो कि आपका संवेग का मात्रक है। यही आपका संवेग का भी मात्रक है ना, ठीक है। तो बल आवेग की परिभाषा बताएंगे कि किसी वस्तु, कोई बल किसी वस्तु पे सूक्ष्म समय अंतराल के लिए लगाया जाता है तो उस, उस बल और उस सूक्ष्म समय अंतराल के गुणनफल को ही क्या बोलते हैं? आवेग बोलते हैं। आवेग बराबर क्या होता है? एफ इंटू डेल्टा टी, ठीक है। इसका मात्रा की बात करें तो न्यूटन इंटू सेकेंड या एमकेएस पद्धति में इनका मात्रक रखें तो किलोग्राम मीटर पर सेकेंड स्क्वायर बल का होता है, टी का सेकेंड, सेकेंड सेकेंड से कटेगा, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड जो कि आपका आवेग का, संवेग का मात्रक है, ठीक है। इतना क्लियर है। आगे देखिए गति, गति क्या होती है, गति किसे कहते हैं, ठीक है। तो समझिए, जब कोई वस्तु समय के साथ, ठीक है, जब कोई वस्तु समय के साथ अपनी स्थिति क्या करे, चेंज कर दे। जैसे मैंने वहां पे था, कुछ समय बीता तो मैं यहां पे आ गया, अभी कुछ समय हो रहा है फिर मैं क्या किया, यहां पे आ गया। इसका मतलब मैं क्या कर रहा हूं, मोशन कर रहा हूं। समय के साथ मेरी स्थिति क्या हो रही है, बदल रही है। क्या हो रही है, बदल रही है। कभी मैं यहाँ पे हूं, कभी यहाँ पे हो जा रहे हैं, कभी इधर चले जा रहे हैं। तो क्या हो रहा है, हर समय यानी हर क्षण हम मेरी स्थिति क्या हो रही है, बदल रही है। इसका मतलब मैं क्या किसमें हूं, मोशन में हूं, ठीक है। तो गति की परिभाषा यही बताएंगे कि जब कोई वस्तु समय के साथ अपनी स्थिति क्या करे, बदलती रहे, तो वो क्या होती है, वस्तु गति करती है। क्या करती है, गति करती है। तो गति आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसमें कुछ आगे है, यही है कि एक समान गति असमान गति, यानी गति दो प्रकार की आपको बताया है कि गति दो प्रकार की भाई हो सकती है। समय के साथ चेंजेस हो रहे हैं उसके स्थिति में, तो दो तरीकों से हो सकता है। एक, एक समान गति, एक समान गति और दूसरा असमान गति, असमान गति। एक समान गति मतलब जैसे समय के साथ अपनी स्थिति परिवर्तन करे तो उसे गति कहते हैं। एक समान गति किसे कहेंगे? तो समान समय अंतराल में, समान समय अंतराल में, समान समय अंतराल में वह वस्तु क्या करे? समान दूरी तय करे, समान दूरी तय करे, या अर्थात उसका वेग जो हो नियत वेग हो, यानी उसमें त्वरण उत्पन्न, यानी जो एक्सेलरेशन हो वो क्या हो? शून्य हो। क्योंकि त्वरण की परिभाषा होती है वेग परिवर्तन की समय दर को क्या बोलते हैं? त्वरण बोलते हैं। तो भाई एक समान गति मतलब समान समय में समान दूरी तय करेगी, इसका मतलब वो एक समान वेग से चलेगी। जैसे 20 मीटर पर सेकेंड के वेग से चले, यानी एक सेकेंड में वो 20 मीटर जाएगी तो हर एक सेकेंड में वो 20-20 मीटर की दूरी तय करेगी। यानी हर समय समय हर समय एक समान समय अंतराल में वह समान दूरी तय करेगी। जैसे एक सेकेंड में 200 मीटर चली तो ये फिक्स है कि अगले सेकेंड में 200 मीटर तय करेगी, ठीक है। जब उसकी चाल क्या हो, एक समान रहेगी, अर्थात एक्सेलरेशन कितना हो, शून्य हो। तो ऐसी चाल को हम लोग क्या बोलते हैं, ऐसी गति को क्या बोलते हैं, एक समान गति कहते हैं, ठीक है। कि समान समय अंतराल में समान दूरी तय करे तो उस गति को हम एक समान गति कहेंगे, ठीक है। इसमें एक्सेलरेशन क्या होता है, शून्य होता है। तो आपको ये बात याद रखने की चीज है कि एक समान गति में जो त्वरण होता है क्या होता है, शून्य होता है। क्यों शून्य होता है? क्योंकि इसमें जो उसकी गति होती है परिवर्तित नहीं होती है, वह एक समान चाल से चलती है, एक समान गति से चलती है, यानी समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है, ठीक है। ठीक, इसका अपोजिट असमान गति, यानी समान समय अंतराल में भिन्न भिन्न दूरियाँ तय करेगी। जैसे उसकी चा, जैसे समय से फिक्स हो कि एक सेकंड में भाई इतना दूरी तय करेगी, तो ये फिक्स नहीं है कि अगले सेकंड में उतना ही दूरी तय करेगी, ये बात नहीं है, ठीक है, ये बात नहीं है असमान गति में। यानी समान समय अंतराल तो रहेगा, समान समय अंतराल तो रहेगा, ठीक है, लेकिन जो उसमें दूरियाँ तय करेगी असमान दूरी तय करेगी। क्या करेगी? असमान दूरी तय करेगी, तय करेगी। इसका मतलब जो उसका वेग है वो नियत नहीं है, बदल रहा है, हर समय कुछ और हो जा रहा है। जैसे एक सेकेंड में कुछ और था, अगले सेकंड में उसकी चाल कुछ और हो गई, गति कुछ और हो गई। जैसे पहले सेकंड में 200 मीटर जा रहा था तो अगले सेकंड में 150 मीटर जाएगा या 300 मीटर जाएगा, यानी उसकी चाल क्या हो रही है, बदल रही है। इसका मतलब उसमें एक्सेलरेशन उत्पन्न होगा, त्वरण उत्पन्न होगा, यानी एक्सेलरेशन कुछ ना कुछ क्या होगा, उत्पन्न होगा, जितना हो भी हो, क्योंकि उसका वेग परिवर्तन हो रहा है तो वेग परिवर्तन होगा तो त्वरण उत्पन्न होगा। बात समझ में आई?
तो यही गति था, गति एक समान गति, असमान गति, बात क्लियर है इतनी, ठीक है, नोट करिएगा। फिर हम लोग देखते हैं विस्थापन, चाल, वेग, त्वरण, इनकी डिफिनीशन और इसके फार्मूले देखते हैं, ठीक है। तो चलिए नोट करिए इसे। देखिए विस्थापन, विस्थापन क्या होता है, विस्थापन और दूरी दोनों को समझते चलते हैं, ठीक है, विस्थापन और दूरी दोनों को समझते समझते चलते हैं। तो देखिए जब कोई वस्तु गति करती है, ठीक है, तो चलिए भाई कोई वस्तु यहां से गति करना शुरू की और ऐसे ऐसे गति करते हुए यहां तक आ गई है, ठीक है। इस वाले पार्ट में भी लेते हैं कि कोई वस्तु गति कर रही है और ऐसे ऐसे गति करते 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 यहां तक आई हुई है, ठीक है, इतना क्लियर है। तो देखिए दूरी किसे कहते हैं और विस्थापन किसे कहते हैं, बात को समझिएगा। दूरी किसे कहते हैं, तो किसी वस्तु द्वारा तय की गई कुल मार्ग की लंबाई को क्या बोलते हैं, दूरी बोलते हैं, ठीक है। यानी मान लेते हैं कि यहाँ पे जो दूरी तय किया ये वस्तु कितना किया, तो दो किलोमीटर दूरी तय किया, ठीक है, दो किलोमीटर। यानी यहां से चलना शुरू किया, ऐसे चलते ऐसे चलते चलते यहां तक पहुंचा तो दो किलोमीटर की डिस्टेंस पे आ गया, दो किलोमीटर की दूरी पे आ गया, ठीक है। विस्थापन किसे कहते हैं और, और समझ लेते हैं, ये जो दूरी होता है अदिश राशि होता है इसमें, ठीक है, इसकी और बारे में समझ लें। दूरी क्या होता है, अदिश राशि होता है। अब मात्रक क्या होता है, मात्रक क्या होता है, तो दूरी को किसमें मापते हैं, मीटर में, ठीक है। मात्रक क्या होता है, मीटर, किलोमीटर, जो भी आप जितना मतलब मात्रक को चेंज करिए, लेकिन जो एक्चुअल जो मात्रक होता है, जो जिस जिसमें हम लोग मूल राशियों को बांटे थे, ठीक है, तो उसमें दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर होता है। फिर इसकी अन्य पद्धतियां हैं, जैसे एमकेएस पद्धति में किलोग्राम, सॉरी एमकेएस पद्धति में मीटर, किलोमीटर, जितना किलोमीटर यानी चेंज जो मात्रा की जैसे दिया था माइक्रोमीटर, नैनोमीटर, वो उसकी बात है, ठीक है, इसके मान को बढ़ाने की बात है, या अलग-अलग जैसे स्केल की बात है, ठीक ना। तो दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर। विस्थापन में आए तो विस्थापन किसे कहते हैं, तो वस्तु की प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच की न्यूनतम दूरी को क्या बोलते हैं, विस्थापन बोलते हैं। जैसे मान लीजिए ये है उसकी प्रारंभिक बिंदु, इनिशियल पॉइंट, और ये है फाइनल पॉइंट, तो इसके बीच की जो न्यूनतम दूरी होती है, इसको मिलाने वाली जो सरल रेखा होती है, इसकी लंबाई को हम लोग क्या बोलते हैं, विस्थापन बोलते हैं। यानी इस बिंदु और इस बिंदु को मिलाने वाली जो सरल रेखा है, सीधी रेखा है, इसके ही बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? विस्थापन। जैसे यहाँ का विस्थापन निकाले तो इसको और इसको मिला दीजिए एक सीधी रेखा द्वारा, तो यही हम लोग का क्या होगा? विस्थापन होगा। यानी ये जो सीधी रेखा है किसको डिनोट करेगी? विस्थापन को। और ये जो पूरी लेंथ है ये किसको डिनोट करेगी? दूरी को डिनोट करेगी। ठीक है, तो विस्थापन और दूरी बात समझ में आई, दोनों के बीच डिफरेंस क्या होता है? दूरी जो होता है पूरे लेंथ, पूरे मार्ग की लंबाई को दूरी कहते हैं, विस्थापन जबकि प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी, यानी उसको मिलाने वाली सीधी रेखा के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? विस्थापन बोलते हैं। ये जो है एक सदिश राशि है। कैसी राशि है? सदिश राशि है। और इसकी भी जो मात्रक होता है, इसका भी जो मात्रक होता है वो क्या होता है? मीटर होता है। क्योंकि भाई ये भी तो एक लंबाई है, लंबाई को ही माप रहे हैं ना, तो क्या होता है? मीटर होता है मात्रक। बात समझ में आई होगी। अब देख लेते हैं आगे थोड़ा चाल और वेग के बारे में। ठीक है, चाल और वेग के बारे में तो बस कुछ नहीं करना है। चाल की परिभाषा आप क्या बता देंगे? चाल की परिभाषा, ठीक है, चाल की परिभाषा क्या बता देंगे कि जो चाल होता है एकांक समय में तय की गई दूरी को, एकांक समय में तय की गई दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं? चाल बोलते हैं। यानी चाल बराबर क्या हो जाएगा? दूरी बटा में समय। एकांक समय में चली गई कुल दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं? चाल बोलते हैं। मात्रक क्या हो जाएगा? दूरी का मात्रक मीटर, समय का मात्रक सेकेंड, यानी मात्रक क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकेंड। और यह क्या है? अदिश राशि है। क्यों? क्योंकि दूरी भी अदिश है। ठीक, तो चाल किसे कहते हैं? तो एकांक समय में चली गई कुल दूरी को चाल कहते हैं। चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, मात्रक लिखो तो मीटर पर सेकेंड, यह एक अदिश राशि है। ठीक, वेग की बात करें, वेग, तो वेग क्या होता है? तो एकांक समय में किए विस्थापन को या हुए विस्थापन को क्या बोलते हैं? वेग बोलते हैं। यानी एकांक समय में तय किए गए विस्थापन या जितना विस्थापन होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? वेग बोलते हैं। मात्रक की बात करें तो सेम मात्रक वही होगा, मीटर पर सेकेंड, क्योंकि ये लेंथ है तो मीटर ही होगा, समय है तो सेकेंड होगा। इसकी क्वांटिटी की बात करें, राशि की बात करें तो वेग क्या होता है? सदिश राशि होता है। वेग क्या होता है? सदिश राशि होता है। तो ये मात, ये इसके फार्मूले और इसके मात्रक याद कर लीजिए आप लोग, आपको एग्जाम में पूछ सकता है। और यह कैसी क्वांटिटी है इसको भी आप लोग याद कर लीजिए। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। आगे त्वरण के बारे में समझ लेते हैं। त्वरण क्या होता है, इसको मिटा दें। सबको समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों में फॉरवर्ड करिए इसको।
देखिए आगे त्वरण। त्वरण क्या होता है? मैंने बताया कि त्वरण तभी उत्पन्न होता है जब वेग में परिवर्तन होता है, ठीक है। तो त्वरण की डिफिनेशन आप ऐसे ही बता देंगे कि वेग की वेग परिवर्तन की समय दर को क्या बोलते हैं? त्वरण बोलते हैं। यानी जो त्वरण होता है ए, वेग में परिवर्तन होगा तो त्वरण उत्पन्न होगा। जैसे मान लीजिए प्रारंभ में वस्तु का वेग क्या है? शून्य है, अरे सॉरी शून्य करें, यू है, यू क्या है? प्रारंभिक चाल है, और v क्या है? अंतिम चाल है, ठीक। और समय इसमें टी लग रहा है, तो एक्सेलरेशन कितना होगा? तो वेग परिवर्तन की समय दर, वेग परिवर्तन यानी अंतिम में से प्रारंभिक को घटाएंगे, यानी v minus U by T को हम लोग क्या बोलते हैं? त्वरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? त्वरण बोलते हैं। इसका मात्रक क्या होता है? मात्रक त्वरण का क्या होता है? तो क्या होता है, देखिए ये भी वेग है, ये भी वेग है, तो वेग का मात्रक क्या होता है? मीटर पर सेकेंड अपान टी का मात्रक क्या होता है? सेकेंड। तब इसको लिख दे तो क्या हो जाएगा, इसको जाके इसमें यानी इसका बटा इसका बटा एक लेंगे तो इसका इसमें गुणा होगा, इसका इसमें, यानी मीटर पर एक सेकेंड, एक सेकेंड, दो सेकेंड, यानी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इसका मात्रक होता है, ठीक है। और यह कैसी राशि है? तो सदिश राशि है। जो त्वरण होता है कैसी राशि होती है? सदिश राशि होती है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? ए बराबर v minus U upon T, यानी वेग परिवर्तन की समय दर को क्या बोलते हैं हम लोग? त्वरण बोलते हैं। बात समझ में आई होगी। आगे क्या है? वृत्तीय गति। वृत्तीय गति, वृत्तीय गति नाम से ही क्लियर है, ठीक है। जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पे गति करती है तो उसको क्या बोलते हैं? वृत्तीय गति कहते हैं, ठीक है। तो जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पे गति करेगी तो ये कितनी, कितनी दूरी कवर करेगी? जैसे मान लीजिए यहां से वस्तु चलना शुरू की ऐसे, तो ऐसे चलते चलते जब एक चक्कर लगाएगी तो ये कितनी दूरी डिस्टेंस का, यानी कितनी दूरी कवर करेगी? तो वृत्त की परिधि के बराबर ना, यानी जो दूरी होगी वो क्या होगी? वृत्त की परिधि होगी, वृत्त की परिधि होगी। अर्थात जो दूरी होगी वो कितना हो जाएगी? टू पाई आर. मान लीजिए इसको एक रोटेशन पूरा करने में जो समय लग रहा है वो कितना लग रहा है? टी लग रहा है। समय कितना लग रहा है? टी लग रहा है। तो वृत्तीय गति निकाले, यानी जब वृत्तीय पथ पे जो वस्तु गति करे उसका वेग निकाले तो वेग क्या हो जाएगा? V बराबर क्या होता है? दूरी बटा समय होता है। तो दूरी कितना है? टू पाई आर टू पाई आर बटा समय कितना ले रहा है, टी, कितना ले रहा है, टी। तो इस बात को ध्यान रखिए आप लोग, ठीक है। जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पे गति करती है तो उसे वृत्तीय गति कहते हैं। मान लीजिए जो वस्तु है वृत्ताकार पथ पे गति करे तो किसी बिंदु से गति प्रारंभ करना शुरू करेगी तो फिर उस पॉइंट पे आएगी तो कितना दूरी तय करेगी, टू पाई आर यानी वृत्त की परिधि के बराबर। मान लीजिए समय टी ले रही है तो दूरी बराबर, सॉरी चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। दूरी कितनी है, टू पाई आर दूरी तय कर रही है कितने समय में, टी टी सेकेंड में, टी समय में, तो चाल बराबर क्या हो जाएगा, दूरी बटा समय यानी two pi R by T. इस फार्मूले को नोट कर लीजिए, ठीक है। आगे देखिए गति के समीकरण, गति के समीकरण को हम लोग देखते हैं, तो इन सबको नोट करिए। फिर गति ने गति के समीकरण कितने हैं, न्यूटन ने गति के लिए कितने समीकरण दिए थे उसको देखते हैं, ठीक है। तो इन सबको नोट करिए। देखिए आगे हम लोग का गति का समीकरण है, ठीक है, क्या है, गति के समीकरण। तो न्यूटन ने जो गति के समीकरण दिए थे तीन, वो किसके लिए दिए, दिए थे, तो सरल रेखीय गति के लिए। अर्थात जब कोई वस्तु किसी सरल रेखा पे गति करती है, ठीक है, जब कोई वस्तु किसी सरल रेखा पे गति करती है तो उसके द्वारा, ठीक है, उसके द्वारा किस मतलब किसी बिंदु पे उसका अंतिम वेग या वह कितनी दूरी तय की या उसमें कितना एक्सेलरेशन उत्पन्न हुआ, ठीक है, या उसको समय कितना लग रहा है इसको तय करने में, ठीक है, यानी इन सबको दर्शाने के लिए उन्होंने नियम दिए थे, यानी समीकरण दिए थे, तीन समीकरण दिए थे। वो समीकरण आपके बुक में भी दिया है, ठीक है, तीनों को नोट किया है और एग्जाम्पल के द्वारा एक क्वेश्चन समझाया गया है, ठीक है। तो हम लोग सीधे प्रश्नावली सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए उन्होंने कितने नियम दिए थे, तीन नियम दिए थे। पहला नियम क्या दिए थे, v बराबर क्या था, u प्लस ए टी था। अर्थात, अर्थात t समय में, पहला समीकरण क्या बताता है, t समय में, t समय बाद, t समय बाद वस्तु का वेग, वस्तु का वेग, यानी मान लीजिए वस्तु यहाँ से u वेग से चलना शुरू की तो t समय बाद मान लीजिए इस पोजीशन पे पहुंची, ठीक है, इस पोजीशन पे पहुंची वस्तु, यहाँ पे वस्तु आई t समय में, t समय में यहाँ पे आई, तो इस समय इसका वेग कितना है उसको हम लोग पता लगा सकते हैं किससे, गति के पहले समीकरण से, ठीक है। दूसरा समीकरण उसने, उन्होंने दिया था s बराबर U T plus half A T square. इससे क्या पता लगाया गया था, तो इससे पता लगाया जा सकता है कि t समय में, t समय में चली गई चली गई दूरी, चली गई दूरी, यानी ये जो टी समय बा, टी समय में ये वस्तु यहाँ से यहाँ तक आई है तो ये कितनी कवर डिस्टेंस की है, कितनी डिस्टेंस कवर की है, इसको ज्ञात कर सकते हैं किसके द्वारा, गति के दूसरे समीकरण द्वारा। ठीक है, तीसरा उन्होंने दिया था क्या, we square बराबर क्या दिया था, U square plus two A S. इससे क्या हम लोग निकालते हैं, तो एस दूरी तय करने, तय करने के बाद एस दूरी पर या एस दूरी पर वस्तु का, वस्तु का वेग, वस्तु का वेग। जैसे मान लीजिए ये दूरी एस दूरी तय की, तो उस समय एस दूरी तय करने के बाद उस वस्तु का वेग क्या है उसको पता लगाने के लिए हम लोग किस समीकरण का प्रयोग, किस समीकरण का प्रयोग करते हैं, तीसरे समीकरण का। ठीक है, तो न्यूटन ने ये तीन समीकरण दिए थे। किसी सरल रेखीय पथ पे जो वस्तु गति करता है उसका समय, समान समय अंतराल में उसका वेग, त्वरण, गति, कितना दूरी तय की, इसको ज्ञात करने के लिए उन्होंने ये तीन समीकरण दिए थे। ठीक है, तो इन तीनों समीकरणों को नोट कर लीजिए। ठीक है, और सबके बारे में समझिए कि जो पहला समीकरण कहता है ये क्या कहता है, दूसरा समीकरण क्या कहता है, तीसरा समीकरण क्या कहता है। पहला समीकरण क्या कहता है, टी समय बाद वस्तु का वेग कितना है। जैसे वस्तु यू वेग से गति कर रही है, यानी प्रारंभिक यानी जैसे 20 मीटर पर सेकेंड के वेग से गति कर रही है, तो 5 सेकेंड बाद उसका कितना वेग होगा उसको निकालेंगे किससे, पहले समीकरण से। कोई वस्तु 20 मीटर पर सेकेंड के वेग से गति कर रही है तो 5 सेकेंड बाद कितना दूरी तय करेगी, जबकि उसका त्वरण इतना हो तो कितना दूरी तय करेगी, उसके लिए निकालेंगे दूसरे समीकरण से। जैसे मान लीजिए कोई वस्तु 2 मीटर पर सेकेंड के त्वरण से जिसका वेग प्रारंभिक वेग इतना हो और इतनी दूरी कवर की है, तो वो उसका उस समय उसका वेग कितना होगा, कित-, किससे निकालेंगे, तो गति के तीसरे समीकरण से। बात क्लियर है? जब क्वेश्चन सोल्व करेंगे तो बात समझ में आ जाएगी पूरी, जिसमें आप लोग बुक से बुक को देख सकते हैं, इसमें जो एग्जाम्पल सॉल्व किया है उसे आप समझ सकते हैं। ठीक है, हम एग्जाम्पल सॉल्व नहीं कराएंगे, मैं सीधे इसका न्यूमेरिकल सॉल्व कराऊंगा। ठीक है, जैसे थ्योरी खत्म हो गई। जैसे आगे आगे आपका टॉपिक है जड़त्व। जड़त्व किसे कहते हैं? जड़त्व तो यह किसी वस्तु का ही गुण होता है। जो जड़त्व होता है वह वस्तु का ही गुण होता है, वस्तु का ही क्या होता है, गुण होता है। तो जो जड़त्व होता है किसी वस्तु का वह गुण होता है जो उसकी स्थिति में होने वाले परिवर्तन का क्या करता है, विरोध करता है। क्या करता है, विरोध करता है। तो जड़त्व की परिभाषा क्या बताएंगे, तो किसी जड़त्व किसी वस्तु का वह गुण है जो अपनी स्थिति में होने वाले परिवर्तन का क्या करता है, विरोध करता है। मतलब विरामावस्था में है तो विरामावस्था में रहना चाहेगा, उस गति को गति में लाएंगे तो सोचेगा मैं विरामावस्था में रहूं।
यदि गति की अवस्था में है तो वो सोचेगा कि मैं गति की अवस्था में रहूँ, अगर उसको रोकना चाहेंगे तो उसका विरोध करेगा, रुकना नहीं चाहेगा, ठीक है। तो उसी गुण को हम लोग क्या बोलते हैं, जड़त्व बोलते हैं। इतनी बात क्लियर है। आगे है घर्षण। क्या है? घर्षण। घर्षण बल। घर्षण बल किसे कहते हैं? ठीक है, तो घर्षण बल जब दो वस्तुओं को एक दूसरे के संपर्क में लाते हैं, ठीक है, जब दो वस्तुओं को एक दूसरे के संपर्क में लाते हैं तो उनके पृष्ठों के बीच जो बल कार्य करता है, जो उनके सापेक्ष गति का विरोध करता है, उसे क्या बोलते हैं हम लोग? घर्षण। जैसे मान लीजिए एक ये वस्तु हो गई, इस में दूसरी वस्तु को संपर्क में ला रहे हैं और फिर इनको गति करा रहे हैं, तो इनके बीच यानी इनके गति के यानी इसके सापेक्ष गति को जो विरोध करता है बल, उसे ही क्या बोलते हैं हम लोग? घर्षण बल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? घर्षण बल। जैसे मान लीजिए हम किसी मतलब चल रहे हैं जमीन पे, ठीक है, तो हमारे पैर के पृष्ठ और जो जमीन है, धरती है, उसके पृष्ठों के बीच एक बल कार्य करता है, जिसे हम लोग घर्षण बल कहते हैं, ठीक है। जैसे चौक से हम लोग ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं तो कैसे लिख लिख जाता है, ये कैसे लिख जाता है? घर्षण बल के कारण ही लिखा जाता है। कैसे? घर्षण बल के कारण ही। क्योंकि जब मैं इस पेंसिल को रख के इस पे ऐसे क्या कर रहा हूँ, स्क्रैच कर रहा हूँ, खींच रहा हूँ, तो इसके पृष्ठ और इस व्हाइट बोर्ड के पृष्ठों के बीच घर्षण बल कार्य कर रहा है, जिससे इसके कुछ कण इस पे क्या हो जा रहे हैं, चिपक जा रहे हैं, जिसके कारण हम क्या कर रहे हैं, इसको इस पे लिख पा रहे हैं। तो ये किसके कारण होता है? घर्षण बल के कारण। तो घर्षण बल की परिभाषा क्या बताएँगे कि जब दो पृष्ठों को, दो वस्तुओं के पृष्ठों को एक दूसरे के संपर्क में लाते हैं तो उनके बीच एक बल कार्य करता है जो उनके सापेक्ष गति का क्या करता है, विरोध करता है। मतलब उसकी गति के लिए, गति में बाधा उत्पन्न करेगा, नहीं सोचेगा कि वो आगे गति करे। जैसे किसी बॉल को ऐसे में लुढ़का के छोड़ देते हैं तो देखते हैं कुछ दूर बाद जाके क्या होता है, रुक जाता है। क्यों रुक जाता है? घर्षण बल के कारण ही। उसके पृष्ठ और जमीन के पृष्ठ के बीच वो बल कार्य करता है जो उसकी गति का क्या करता है, विरोध करता है, और विरोध करते करते वो उसकी गति को क्या कर देता है, शून्य कर देता है। कुछ दूर बाद जाके वो क्या होता है, रुक जाता है। बात समझ में आई है? देखिए न्यूटन के गति विषयक नियम, न्यूटन ने गति के संबंध में कुछ नियम दिए थे, उसको हम लोग समझते हैं कि उन्होंने क्या-क्या नियम दिए थे। वैसे तो सब लोग जानते हैं न्यूटन ने गति के बारे में तीन नियम दिए थे, बल, जड़ का, जड़त्व का नियम, बल का नियम और क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तीन नियम दिए थे ना, तो उन्हीं तीनों नियमों के बारे में हम लोग क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो चलिए इन सबको, इन सब के बारे में समझ गए, इस फार्मूले को नोट कर लीजिए, फिर हम लोग देखते हैं न्यूटन के गति विषयक नियम।
देखिए न्यूटन के गति विषयक, गति विषयक नियम, ठीक है, न्यूटन के गति विषयक नियम। पहला नियम क्या दिया था उन्होंने? जड़त्व का नियम, जड़त्व का नियम, जड़त्व का नियम। इसमें क्या कहे थे न्यूटन जी ने? उन्होंने यही बोला था इसमें कि जड़त्व का नियम में यही बताया था कि जब कोई वस्तु गतिशील है तो गतिशील ही रहना चाहेगी, जब कोई वस्तु विरामावस्था में है तो वो विरामावस्था में ही रहना चाहेगी, जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। ठीक है, जैसे कोई वस्तु गति में है तो जब तक उस पर बाह्य बल नहीं लगाएंगे, ब्रेक नहीं लगाएंगे, आगे से पुश नहीं करेंगे, तब तक वो रुकने वाली नहीं है। ठीक है, जैसे मैंने अभी बताया ना कि गेंद को लुढ़का के छोड़ देते हैं तो कुछ दूर बाद जाके रुक जाती है। क्यों रुक जाती है? क्योंकि उस पर एक बाह्य, बाह्य बल कार्य कर रहा है, और वो बाह्य बल क्या होता है? घर्षण बल होता है, जिस कारण वो वस्तु कुछ दूर जाकर क्या हो जाती है? रुक जाती है। यदि वही घर्षण बल नहीं लगता तो वो वस्तु गति ही करती रह जाती। ठीक है, तो वही बात है, जड़त्व का नियम उन्होंने यही बताया था कि जब कोई वस्तु गति करती है तो गति करती रहेगी, विरामावस्था में रहेगी तो विरामावस्था में ही रहेगी, जब तक कि उस पर बाह्य बल न लगाया जाए। ठीक है, जो कि जड़त्व का परिभाषा भी है। ठीक है, अगला नियम दिया था उन्होंने, दूसरा नियम दिया था बल का नियम। क्या दिया था? बल का नियम। बल का नियम, बल का नियम क्या होता है? तो उन्होंने आपके बुक में लिखा रहता है, ऐसे बुक में बोल लिख भी देता है कि किसी बल का नियम में यह बताया गया था कि किसी वस्तु का द्रव्यमान और उसमें उत्पन्न त्वरण के गुणनफल जो होता है बल के क्या होता है, बराबर होता है। यही बताया गया है ना आपका दूसरे परिभाषा, दूसरे नियम में। लेकिन ये नहीं होता है। ये होता है कि किसी वस्तु पे जो बल होता है उस वस्तु के संवेग परिवर्तन के क्या होता है, बराबर होता है। किसके बराबर? संवेग परिवर्तन के बराबर होता है क्या, बल उसमें। ठीक है, और उसको कैसे निकालेंगे आप? जैसे F बराबर क्या होगा, डेल्टा P होगा, संवेग परिवर्तन। अभी हम लोगों ने P बराबर क्या पढ़ा था, M इंटू we पढ़ा था, यही पढ़ा था ना, M इंटू we पढ़ा था। तो देखिए यहां से निकाले हम लोग F बराबर, तो संवेग परिवर्तन होगा। संवेग परिवर्तन क्या होगा, तो M V minus M U by क्या होगा, T, यही होगा ना। यानी ये होगा अंतिम संवेग, ये होगा प्रारंभिक संवेग, ये u है, ठीक है, u है।
बात समझ में आई? डेल्टा पी का मतलब क्या होगा, P two minus P one. P two मतलब जो अंतिम वेग होगा और द्रव्यमान होगा उसका गुणनफल संवेग, और प्रारंभिक संवेग u minus M, यही हो हम लोग का क्या होगा, संवेग परिवर्तन की दर। P का मान इतना होता है ना, m इंटू we. बल बराबर, यहाँ पे T नहीं लिखे हैं, जो बल होता है संवेग परिवर्तन की दर जो होता है, संवेग परिवर्तन का दर वो बल बल के क्या होता है, बराबर होता है। दूसरा नियम ये बताया था उनके प्रिंसिपिया नामक पुस्तक में, दूसरा नियम ऐसे लिखा गया है कि किसी वस्तु पे जब जो बल होता है, जो लगाया गया बल होता है, उसके संवेग परिवर्तन की दर के क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। लेकिन आपके बुक में लिख देता है क्या कि किसी वस्तु के द्रव्यमान और उसमें उत्पन्न त्वरण के गुणनफल को क्या बोलते हैं, बल बोलते हैं। तो इसको सॉल्व करेंगे तो वही आएगा आपका F बराबर क्या आएगा, m इंटू ए ही आएगा, ठीक है। इसी को हम लोग अपनी भाषा में बुक में लिख देता है, लेकिन जबकि रियल में उनका दूसरा नियम क्या था, ये था, क्या था कि वेग संवेग परिवर्तन की जो दर होती है वस्तु में, वस्तु पर लगाए गए बल के क्या होती है, बराबर होती है। देखिए कैसे, यहां से F कॉमन, M कॉमन लेंगे तो M हो जाएगा, अब V माइनस you by क्या होगा, T होगा। और ये क्या होता है, वेग परिवर्तन की समय दर, अभी मैंने पीछे बताया क्या होता है, A होता है, क्या होता है, A होता है। तो F बराबर क्या निकल जाएगा, M इंटू ए। यही आपका फार्मूला लिखता है ना बुकों में, यही लिखता है ना, तो ऐसे आता है, ठीक है। बात समझ में आई होगी। तो ये फार्मूला को नोट कर लीजिएगा, इसको कैसे निकाला गया, बात समझ में आई है सबको, बहुत अच्छा। तीसरा नियम देख लेते हैं इनका। तीसरा नियम क्या दिया था इन्होंने, तीसरा नियम वो क्या था, तो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। क्या था, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, क्रिया प्रतिक्रिया नियम, ठीक है। क्रिया प्रतिक्रिया का नियम मतलब उसमें उसमें उन्होंने क्या बताया था कि हर एक्शन का रिएक्शन होता है, यानी हर हर जो प्रतिक्रिया करते, यानी हर क्रिया का एक प्रतिक्रिया होता है जिसकी डायरेक्शन क्रिया की विपरीत दिशा में होती है। जैसे मैंने मान लीजिए बल इधर लगाया तो जो प्रतिक्रिया बल होगा इधर होगा, ठीक है, यानी अपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है, प्रतिक्रिया बल का कार्य करता है। यानी हर क्रिया का क्या होता है, प्रतिक्रिया होता है। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे ऐसे क्रिया किया तो इसका प्रतिक्रिया हुआ, ठीक है। जैसे रॉकेट उड़ता है ना, ठीक है, जो रॉकेट उड़ता है तो किसके, किस नियम पे होता है, क्रिया प्रतिक्रिया के नियम पे ही। जैसे उस पे जो गैसें होती हैं ज्यादा प्रेशर से नीचे की तरफ आती हैं, तो जितना प्रेशर से नीचे की तरफ आती हैं, जितना फोर्स लगाती हैं, उतना ही फोर्स पृथ्वी यानी जिस वस्तु से टकराती है वो उस पे लगाती है, जिस कारण रॉकेट क्या होता है, उड़ने लगता है, ठीक है।
तो ये होता है क्रिया प्रतिक्रिया बल, यानी हर एक्शन का रिएक्शन होता है, न्यूटन ने ये बताया था, ठीक है। और इनका ये जो बल का नियम है और जो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है, इसी से मिला के ऊर्जा संवेग संरक्षण का नियम बनता है। किसका? संवेग संरक्षण का नियम बनता है। इतना क्लियर है? तो ये रहा आपके लेसन नंबर टू की थ्योरी, ठीक है। समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर करिए, और जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके हमारे साथ जुड़ जाइए, ताकि जितने भी हम लोग वीडियो अपलोड करें उसके नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों, इसके जो न्यूमेरिकल्स हैं उसको उसके साथ उसको सॉल्व करेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। यानी इसके न्यूमेरिकल के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अच्छे से रहिए, अच्छे से पढ़िए, मन लगा के पढ़िए, ठीक है। तो बस इतना ही, आगे देखते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।